जय हिंद मेरे प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल innovationstudy में। मैं संदीप चौधरी एक बार फिर आपके सामने हाजिर हुआ हूं excellent deskwork के साथ। जैसा कि आप सभी को पता है, हम विज्ञान की excellent deskwork कवर कर रहे हैं और उसमें हमने चार Model Paper है वो कवर कर लिए हैं और आज हमारा ये पाँच नंबर Model Paper रहेगा। तो पीछे वाले अगर क्लासें आपने नहीं देखी है तो इस क्लास के आई बटन या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के आप पीछे वाली क्लासें देख सकते हैं या फिर आप प्लेलिस्ट में जाओगे तो कंटिन्यू सभी क्लासें आपको देखने को मिलेगी। एक आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अगर deskwork की pdf आपको डाउनलोड करनी है फ्री में तो हमारा Telegram channel ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तो वहाँ से जाकर के आप, अ, Telegram channel को ज्वाइन कर लें और प्रत्येक सब्जेक्ट की एक्सीलेंट और संजीव दोनों की आप pdf है वो डाउ-, <clears throat> pdf है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको संजीव की जो मैथ, मैथ की जो संजीव की deskwork है वो आपको कंप्लीट करवा रखी है, उनकी वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, तो वहाँ से जाकर के आप देख सकते हैं और एक्सीलेंट की आपकी चल रही है। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन पाँच नंबर Model Paper का भाग ए, पहला क्वेश्चन। जिसने भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक बार क्लास को लाइक जरूर करें ताकि हमारा भी मोटिवेशन बना रहे। और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में लगे बेल आइकन को जरूर दबा लें ताकि अपन जैसे ही नेक्स्ट वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप तुरंत उसका लाभ उठा सको। जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें भी, ठीक है। जल्दी अपन शेखावाटी मिशन भी कवर करने वाले हैं साइंस में। चलिए पहला क्वेश्चन देखो भी, मनुष्य में सामान्य प्रकुंचन रुधिर दाब तथा अनुशीतलन रुधिर दाब क्रमशः कितना होता है? तो सामान्य, अ, प्रकुंचन रुधिर दाब कितना होता है तो वो 120 होता है और अनुशीतलन रुधिर दाब कितना होता है तो वो होता है 80। तो 120 एवं 80 होता है, बी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो भाई, निम्नलिखित में से कौन सा आपातकालीन हार्मोन है? निम्नलिखित में से कौन सा आपातकालीन हार्मोन है? तो वो एड्रेनलिन हार्मोन है, ये आपातकालीन हार्मोन हो जाएगा, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो भाई, मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर की संस्थिति एवं संतुलन के लिए उत्तरदायी है? तो वो आपका राइट आंसर हो जाएगा अनुमस्तिष्क, यानी स ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अनुमस्तिष्क है ये शरीर को, यानी शरीर को संतुलन बनाए रखता है, अनुमस्तिष्क शरीर का संतुलन बनाए रखने में सहायक है। अगला क्वेश्चन देखो अभी चार नंबर क्वेश्चन है, मेंडल के द्विसंकर क्रॉस का एफ टू पी डी में अनुपात क्या होगा? एफ टू पी डी में रेशियो क्या होगा? तो nine ratio three ratio three ratio one हो जाएगा, यानी नौ रेशो तीन रेशो तीन रेशो वन, ये आपका यहाँ पे एफ टू पी डी में अनुपात आ जाएगा द्विसंकर क्रॉस करवाओगे तो आप, ठीक है। आगे चलो अभी नेक्स्ट, पांच नंबर क्वेश्चन है, मानव नेत्र जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाता है तो वो कौन सा भाग होता है? तो वो दृष्टिपटल होता है, यानी द ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। दृष्टिपटल पे प्रतिबिंब बनता है, अभी कोई भी वस्तु है उस वस्तु का मानव नेत्र में दृष्टिपटल के ऊपर क्या है, प्रतिबिंब बनता है, उसका चित्र बनता है, तभी हम देख पाते हैं। साधारण दर्पण से परावर्तित होकर कोई साधारण दर्पण से परावर्तित होकर कौन सा प्रतिबिंब बनता है, कौन सा प्रतिबिंब बनता है? तो साधारण दर्पण है, उस साधारण दर्पण से परावर्तित होकर के कौन सा दर्पण बनेगा? तो वो वास्तविक और आभासी दोनों ही बन जाएंगे, वास्तविक और आभासी दोनों बन जाएंगे, यानी सह ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन करना भी, ठीक है। पीछे वाला जो आपका चार नंबर Model Paper था उसमें मैंने आपको बताया था वे प्रतिरोधकता का अस्थायी मात्रक क्या है, तो उसमें आप करेक्शन कर लेना। ओम मीटर है वो प्रतिरोधकता का अस्थायी मात्रक है, और ये पांच नंबर क्वेश्चन में, पांच नंबर Model Paper में भी आपका आ गया क्वेश्चन, प्रतिरोधकता का अस्थायी मात्रक क्या है, तो ओम मीटर आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। आगे देखो भी नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है, लंबाई बढ़ने पर, लंबाई जब बढ़ेगी तो प्रतिरोधकता क्या हो जाएगी? भी बढ़ती है, घटती है, बढ़ सकती है या फिर घट सकती है, या फिर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अब इसमें देखिएगा जब लंबाई बढ़ेगी तो प्रतिरोधकता या फिर अपन बोल सकते हैं प्रतिरोध है वो बढ़ेगा भी, यानी ए ऑप्शन हो जाएगा। इसमें करेक्शन कर लेना, इसमें आपको द दे रखा है, कोई प्रभाव नहीं है, लेकिन बढ़ती है, लंबाई बढ़ने पर प्रतिरोधकता है वो भी बढ़ेगी, यानी द ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो अभी, वातावरण में चांदी के ऊपर काली परत चढ़ने की प्रक्रिया संक्षारण कहलाती है, यानी बी ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। It's okay, यानी वातावरण में चांदी के ऊपर काली परत चढ़ने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, तो ये संक्षारण हो जाएगा, यानी बी ऑप्शन हो जाएगा भाई। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, दस नंबर क्वेश्चन है आपके सामने, कैल्शियम ऑक्साइड जल के साथ तीव्र अभिक्रिया करके बुझा हुआ चूना बनाता है। ठीक है, जैसे कि बुझा कैल्शियम ऑक्साइड है, ये बिना बुझा हुआ चूना है, सी ए ओ कैल्शियम ऑक्साइड जिसे बिना बुझा हुआ चूना कहते हैं। जब हम जल के साथ अभिक्रिया करवाते हैं तो सी ए ओ एस की ट्वाइस, यानी ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन जाता है। इसे बोलते हैं बुझा हुआ चूना और इसे बोलते हैं बिना बुझा हुआ चूना। इस अभिक्रिया का वर्गीकरण इस अभिक्रिया का वर्गीकरण अभिक्रियाओं के किस प्रकार से किस प्रकार में जाना जाता है? तो यहाँ पे पहले तो ये समझिएगा कि भी दो अभिकारक मिलकर के एकल उत्पाद का निर्माण कर रहे हैं तो ये संयोजन अभिक्रिया हो गई। ठीक है, इसमें एक नंबर तो संयोजन अभिक्रिया तो है ही है, क्योंकि दो अभिकारक मिलकर के एकल अभिकारक का एकल उत्पाद का निर्माण कर रहे हैं, तो यहाँ पे संयोजन अभिक्रिया तो हो जाएगी।
अब यहाँ पे देखना है भी उष्मा शोषी है या फिर उष्मा क्षेपी है, यानी उष्मा का उत्सर्जन हो रहा है या फिर उष्मा यहाँ पे मुक्त हो रही है, वो आपको बताना है भी, ठीक है। तो इसमें हो जाएगा उष्मा उन्मोची अभिक्रिया हो जाएगी, यानी उष्मा उत्पन्न हो रही है, तो ये ए और बी द ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, द ऑप्शन हो जाएगा भी, संयोजन अभिक्रिया भी है और उष्मा उन्मोची अभिक्रिया भी है। अगला क्वेश्चन देखो भी, जब धातुएं किसी कठोर सतह से टकराती है, धातुएं हैं जब किसी कठोर सतह से टकराती है तो आवाज उत्पन्न करती है, उसे हम ध्वनिक या फिर सोनोरस दोनों ही होते हैं भी, ठीक है, ध्वनि बोल दो या फिर सोनोरस का गुण बोल दो, यानी सह ऑप्शन हो जाएगा ये दोनों। अगला क्वेश्चन देखो, यदि कौन सी अधातु चमक युक्त होती है, तो आयोडीन होती है, ये अपवाद होता है भी, अधातु है वो चमकीली नहीं होती, लेकिन अपवाद के रूप में अपन पढ़ते हैं इसको भी। आयोडीन एक क्या है, उपधातु है, आयोडीन क्या है, सॉरी आयोडीन क्या है, एक अधातु है, और ये अधातु है वो क्या है, चमकीली होती है, ये अपवाद है। अगला क्वेश्चन देखो भाई, निम्न में से कौन सा क्षार नहीं है, निम्न में से कौन सा क्षार नहीं है, तो C two H five O H ये एथेनॉल अम्ल है भी, ठीक है, C two H five O H ये एथेनॉल अम्ल हो जाएगा, और बाकी ये क्या है, क्षार है। एक लिंगी पुष्प पाए जाते हैं, तो एक लिंगी पुष्प है वो कहाँ पाए जाते हैं, तो ये तरबूज है वो क्या है, एक लिंगी पुष्प पुष्प हो जाएगा, यानी स ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो अभी नेक्स्ट है, विद्युत धारावाही तार किसकी तरह व्यवहार करती है। विद्युत धारावाही तार है वो एक चुंबक की तरह व्यवहार करेगा भाई। जब कोई तार है उस तार में अपन धारा प्रवाहित करते हैं तो वो क्या है, एक चुंबक की तरह व्यवहार करने लग जाता है, यानी अपनी ओर खींचने शुरू कर देता है, वो चुंबक की तरह व्यवहार करता है, तो ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो भाई, इस प्रकार से अपना एक नंबर क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो जाता है। अब अपना दो नंबर क्वेश्चन शुरू होता है। जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में लगे बेल आइकन को जरूर दबा लें। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं इस प्रकार से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में लगे बेल आइकन को जरूर दबा लें भी, ठीक है, ताकि अपन जैसे ही नेक्स्ट वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक बार वीडियो को लाइक जरूर करें। चलो अगला क्वेश्चन देखो अभी, मानव पाचन तंत्र, मानव पाचन तंत्र तथा उससे संबंधित ग्रंथियों का बना होता है। तो मानव पाचन तंत्र है वो आहार नाल का बना होता है भी, आहार नाल का बना होता है। अगला क्वेश्चन देखो भी, ऑक्सीजन के साथ संयुक्त होकर धातुएं, ऑक्सीजन के साथ जब संयुक्त होती है तो धातुएं क्या बनाती है, तो क्षारकीय ऑक्साइड बनाती है भी, ठीक है, क्षारीय ऑक्साइड।
क्षारीय ऑक्साइड बनाती है। अगला क्वेश्चन देखो अभी, पुष्प में नर तथा मादा, पुष्प में नर तथा मादा जननांग पाए जाते हैं, जननांग पाए जाते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखो भी, लिटमस थेलेफाइटा समूह के, लिटमस है वो थेलेफाइटा समूह के लाइकेन से प्राप्त करते हैं। और ये कौन किस समूह का है, लाइकेन है, ये थेलाफाइटा समूह का है, ठीक है। और लिटमस है वो किससे प्राप्त किया जाता है, इसे ऐसे भी आ सकता है, तो लाइकेन से प्राप्त कर, करते हैं। प्रकाश के अपवर्तन में कोई प्रभाव नहीं पड़ता, प्रकाश के अपवर्तन में कोई प्रभाव नहीं पड़ता, तो प्रकाश के अपवर्तन में आवृत्ति पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, आवृत्ति, आवृत्ति पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। अगला क्वेश्चन देखो भी, एमीटर को क्रम में जोड़ते हैं। मैंने बहुत बार बताया है भी, ये जो क्वेश्चन है दो क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एमीटर को किस क्रम में जोड़ा जाता है और वोल्ट मीटर को किस क्रम में जोड़ा जाता है। तो एमीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं भी, ठीक है, एमीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है और वोल्ट मीटर है उससे समांतर बोल दो या फिर पार्श्व क्रम बोल दो, ठीक है, एक ही बात है, समांतर या फिर पार्श्व क्रम में जोड़ते हैं। एमीटर है ये विद्युत धारा को मापता है और वोल्ट मीटर है ये विभवांतर को मापता है। अगला क्वेश्चन देखो भी, ओजोन पर, ओजोन परत को हानि पहुंचाने वाला रसायन कौन सा है? तो C F C, C F C यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन, सी एफ सी होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है, ये क्या है, ओजोन को क्या है, हानि पहुंचाता है। अगला क्वेश्चन देखो भी, इस प्रकार से अपना दो नंबर क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाता है। I hope आपको प्रत्येक क्वेश्चन समझ में आया होगा। अब तीन नंबर क्वेश्चन देखो भी, तीन नंबर क्वेश्चन है लिटमस किस रंग का रंजक होता है? तो लिटमस ये तो पता है आपको लाइकेन से प्राप्त किया जाता है और लाइकेन है ये थेलाफाइटा समूह का एक थेलाफाइटा समूह में आता है। लेकिन लिटमस किस रंग का होता है? तो ये बैंगनी रंग का रंजक होता है, बैंगनी रंग का, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो भी, अशुद्ध धातुओं के शोधन में सर्वाधिक प्रयुक्त होने वाली विधि कौन सी है? अशुद्ध धातुओं के शोधन में सर्वाधिक प्रयुक्त होने वाली विधि कौन सी है? तो वो हो जाएगी विद्युत अपघटनी विधि, विद्युत अपघटनी विधि, विद्युत अपघटनी विधि है ये क्या है, अशुद्ध धातुओं के शोधन में सर्वाधिक प्रयुक्त होने वाली विधि है। अशुद्ध धातुओं को जब शुद्ध करते हैं तो उसमें सबसे ज्यादा प्रयोग लेते हैं विद्युत अपघटनी विधि। और विद्युत अपघटनी विधि है ये उच्च क्रियाशील जो धातुएं होती है, जैसे कि पोटेशियम है, सोडियम है, ये क्या है, उच्च क्रियाशील धातुएं हैं, एल्यूमिनियम है, तो इनको क्या है, शुद्ध करने में विद्युत अपघटनी विधि का यूज किया जाता है। अब श्रृंखलन क्या होता है अभी, श्रृंखलन क्या होता है? तो कार्बन तत्वों में एक ऐसा गुण पाया जाता है जो क्या है, श्रृंखला बनाता है, ठीक है।
तो यहाँ पे श्रृंखलन किसे कहते हैं? तो कार्बन तत्वों का वह गुण जिसके कारण उसके परमाणु एक दूसरे से जुड़ करके एक श्रृंखला बनाते हैं, एक लंबी चेन बना लेते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं? श्रृंखलन बोलते हैं। जैसे कार्बन है, ये कार्बन है, इस प्रकार से जुड़ता जाएगा, ठीक है। तो एक प्रकार से क्या है, ये एक लंबी चेन सी बना लेगा, एक श्रृंखला बना लेगा इस प्रकार से, ठीक है। तो इसे ही हम क्या बोलते हैं? श्रृंखलन का गुण बोलते हैं। और ये कार्बन में सबसे ज्यादा होता है अभी, ठीक है। अब इसका आप नामकरण करते जाना, इस प्रकार से हम एक लंबी चेन बना लेता है। अगला क्वेश्चन देखो भी, यौगिकों में कितने प्रकार के यौगिकों में कितने प्रकार के सहसंयोजी आबंध उपस्थित रहते हैं? सहसंयोजी आबंध है वो उपस्थित रहते हैं। तो यौगिकों में तीन प्रकार के आबंध होते हैं भी, एकल हो गया, द्वि हो गया और त्रि हो गया, ठीक है। एकल सहसंयोजी आबंध, द्वि सहसंयोजी आबंध, जिसमें बीच में डबल बॉन्ड हो वो द्वि हो गया, जिसके बीच में ट्रिपल बॉन्ड हो वो त्रि हो गया, और जिसमें सिंगल बॉन्ड हो वो क्या हो गया, एकल बंध हो गया। तो ये तीन ही होते हैं, एकल सहसंयोजी आबंध, द्वि सहसंयोजी आबंध और त्रिसहसंयोजी आबंध। अगला क्वेश्चन देखो भी नेक्स्ट है, फेरोमोन्स क्या होते हैं? फेरोमोन्स क्या होते हैं? तो ये एक ऐसे रसायन होते हैं, ऐसे रासायनिक पदार्थ होते हैं जो एक जीव द्वारा स्रावित होते हैं और दूसरे जीव पर प्रभाव डालते हैं। फेरोमोन्स एक ऐसे रासायनिक पदार्थ होते हैं जो एक जीव द्वारा स्रावित होते हैं और दूसरे जीव द्वारा दूसरे जीव पर ये क्या है, प्रभाव डालते हैं, उसे ही हम क्या बोलते हैं, फेरोमोन्स बोलते हैं। अगला क्वेश्चन देखो भाई नेक्स्ट है, जनन की मूल घटना क्या है? जनन की मूल घटना क्या है? तो ये डीएनए द्वारा प्रतिकृति बनाना, डीएनए डीएनए द्वारा प्रतिकृति या फिर अपन बोल सकते हैं फोटोकॉपी बनाना, यही जनन की मूल घटना है। डीएनए अपने जैसे ही क्या है, प्रतिकृति बना देता है, अपने जैसे ही फोटोकॉपी बनाता है ये, ठीक है। अपवर्तनांक का क्या मात्रक होता है? तो अपवर्तनांक का कोई मात्रक नहीं होता भाई, कोई मात्रक नहीं होता, अपवर्तनांक का कोई मात्रक नहीं होता है, ठीक है। यहां तक चीजें क्लियर हुई, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर आपसे पूछ ले भी क्यों नहीं होता, भी अपवर्तनांक का क्या मात्रक होता है, तो अपवर्तनांक का कोई मात्रक नहीं होता, क्योंकि ये क्या है, समान राशियों का अनुपात है। अपवर्तनांक है वो क्या है, समान राशियों का अनुपात है। अगला क्वेश्चन देखो भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके सामने, किस स्थिति में प्रतिबिंब वस्तु के आकार के समान होता है? किस स्थिति में प्रतिबिंब है वो वस्तु के समान आकार होता है? तो जब हम क्या है, वस्तु को टू एफ पर रखते हैं, जब हम वस्तु को टू एफ पर रखते हैं तो प्रतिबिंब है वो वस्तु के आकार या फिर वस्तु के समान होता है भी, यानी वस्तु के साइज का हो जाएगा। किस कंडीशन में प्रतिबिंब वस्तु के आकार के समान होता है? तो जब हम वस्तु को क्या है, जब हम वस्तु को टू एफ पर रखेंगे, टू एफ पर रखेंगे तो उसका जो प्रतिबिंब बनेगा, जो उसकी छाया बनेगा, जो उसकी इमेज बनेगी, वो क्या है, वस्तु के समान होगी। अगला क्वेश्चन देखो भी, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं कैसी होती है? चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं वो कैसी होती है? तो चुंबकीय क्षेत्र में परिमाण और दिशा दोनों होती है। चुंबकीय क्षेत्र में क्या होता है, परिमाण व दिशा, परिमाण व दिशा दोनों होती है। और जहां पे परिमाण और दिशा दोनों हो उसे ही हम क्या बोलते हैं, सदिश राशि बोलते हैं। तो चुंबकीय क्षेत्र क्या है, सदिश राशि है, ठीक है, जिसमें क्या है, परिमाण और दिशा दोनों है। ये आप आगे ग्यारहवीं में पढ़ोगे सदिश और अदिश, ठीक है, सदिश और अदिश। तो चुंबकीय क्षेत्र कैसी राशि है, तो जिसमें परिमाण और दिशा दोनों होते हैं। अगला क्वेश्चन देखो भाई, उत्पादक क्या होते हैं? उत्पादक क्या होते हैं? तो उत्पादक सभी हरे पौधे उत्पादक होते हैं। सारे के सारे जो हरे पौधे हैं जिसमें क्लोरोफिल पाया जाता है वो क्या होता है, क्लोरोफिल पाया जाता है। वो क्लोरोफिल किसमें पाया जाता है, हरे पौधों में पाया जाता है, जिसमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है और प्रकाश संश्लेषण के द्वारा ये क्या है, अपना भोजन है वो स्वयं बनाते हैं। तो हरे पौधे, सभी हरे पौधे हैं वो उत्पादक होते हैं जो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा क्या है, स्वयं भोजन संश्लेषित करते हैं या फिर भोजन बनाते हैं। आगे देखो भी, इस प्रकार से अपना ये तीन नंबर क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाता है। अब अपना भाग ब आ जाता है और नंबर चार नंबर क्वेश्चन आ जाता है। अब यहाँ पे देखो भी, निम्न अभिक्रियाओं के लिए संतुलन रासायनिक अभिक्रिया लिखिए और प्रत्येक अभिक्रिया का प्रकार बताइए। अब यहाँ पे पोटेशियम ब्रोमाइड है और बेरियम आयोडाइड से अभिक्रिया करता है, तो ये पोटेशियम आयोडाइड और बेरियम ऑक्साइड देखते ही पता चल गया भी ये ब्रोमाइड भाई साहब है, ये तो बेरियम के साथ चला गया आगे, और ये आयोडाइड भाई साहब है, ये पोटेशियम भाई साहब के साथ इसने गठबंधन बना लिया। तो यहां से ये पता चलता है भी दो, यानी दो अभिकारकों, यहां से ब्रोमाइड का विस्थापन हुआ है और यहां से आयोडाइड का विस्थापन हुआ है। तो कह, कहने का मतलब ये है भी यहाँ पे द्विविस्थापन अभिक्रिया हुई है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो भाई जिंक कार्बोनेट है, ये जिंक कार्बोनेट है वो जिंक ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित हो रहा है। अब मैंने आपको बताया था संयोजन अभिक्रिया और वियोजन अभिक्रिया। संयोजन अभिक्रिया वो अभिक्रिया होती है जब जिसमें दो अभिकारक मिलकर के, दो अभिकारक मिलकर के एकल उत्पाद का निर्माण करवाए, वो क्या होती है, संयोजन अभिक्रिया। और जस्ट इसकी उल्टा कर दो आप, उल्टा क्या करोगे, वियोजन अभिक्रिया। जब एकल अभिकारक, जब एक एकल अभिकारक मिलकर के जब हम उसको उष्मा दें या फिर प्रकाश में रखें, सूर्य के प्रकाश में रखें और उष्मा प्राप्त कर करके वो क्या है, दो उत्पाद बना दे, तो वहां पे क्या होगा, वियोजन अभिक्रिया हो जाएगी। तो ये ऊपर वाला तो ये तो हो जाएगा द्विविस्थापन अभिक्रिया और नीचे वाला हो जाएगा वियोजन अभिक्रिया, ठीक है, समझ में आ गई बात। अब यहाँ पे इसको लिखना है और संतुलन भी करना है। तो पोटेशियम ब्रोमाइड क्या होता है, के बी आर, के बी आर पोटेशियम. और ये बेरियम आयोडाइड क्या होता है, तो बेरियम आयोडाइड होता है B A I two, B A I two. अब इसकी अभिक्रिया करवाएंगे तो ये पोटेशियम आयोडाइड बनेगा, तो पोटेशियम आयोडाइड बनेगा के आई, ठीक है, और प्लस में क्या बनेगा, बेरियम ब्रोमाइड बनेगा, तो ये बनेगा B A B R, B A B R two, ठीक है। अब यहाँ पे इसको संतुलन कर दो, संतुलित करोगे तो यहाँ पे क्या है, आयोडाइड दो है और यहाँ पे आयोडाइड एक है, तो इसको संतुलन करोगे तो इसको दो लगाना पड़ेगा, दो लगाओगे तो पोटेशियम यहाँ पे दो हो गया, तो यहाँ पे दो लगा दो, पोटेशियम दो हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, ब्रोमाइड कितने हो गए, ब्रोमाइड यहाँ पे ब्रोमाइड कितना हो गया, दो हो गया, यहाँ पे ब्रोमाइड कितने हैं, दो है, कोई दिक्कत नहीं है, एकदम सही संतुलन हो गया इसका, ठीक है। अब यहाँ पे जिंक कार्बोनेट है, Z N zinc carbonate Z N C O three, Z N C O three, और यहाँ पे जिंक ऑक्साइड बन जाएगा Z N O, zinc oxide होता है जेड एन ओ, और ये एक मिनट एक मिनट गलत हो गया, हाँ यहाँ पे उष्मा आपको देना पड़ेगा इसको, ठीक है, और जिंक ऑक्साइड और ये कार्बन डाइऑक्साइड में टूट जाएगा सी ओ टू, ठीक है। अब इसको संतुलन करोगे तो ये तो संतुलित है ही, पहले से ही संतुलित है, तो इस प्रकार से ये दो अभिक्रियाएं लिखनी है अभी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो भी, श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं? श्वसन होता है उसको हम ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं अभी? तो जब श्वसन की क्रिया में क्या होती है, ऊर्जा निर्मुक्त होती है, ठीक है। श्वसन जब हम करते हैं तो इस श्वसन से ही हमें क्या है, ऊर्जा मिलती है अभी। तो श्वसन की प्रक्रिया में ऊर्जा निर्मुक्त होती है और श्वसन के दौरान हमारे शरीर की कोशिकाओं में जो ग्लूकोज होता है, श्वसन के दौरान क्या है, हमारे शरीर के अंदर जो ग्लूकोज होता है, कोशिकाओं के अंदर जो ग्लूकोज होता है वो वायु की ऑक्सीजन से संयुक्त होकर के कार्बन डाइऑक्साइड और जल बनाने के साथ साथ ऊर्जा को भी उत्सर्जित करता है। ऊर्जा को भी क्या करेगा, ये उत्सर्जित करेगा, जिससे क्या है हमारे शरीर में क्या है, वजन है वो घटता रहता है, क्योंकि जो हमारे शरीर में जो ग्लूकोज होता है वो क्या है, ऊर्जा के रूप में क्या है, कन्वर्ट होता रहता है, जैसे कि C six H twelve O six, और इसको क्या है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में क्या करेंगे, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में इसको अभिक्रिया करवाएंगे तो ये क्या करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड प्लस में एच टू ओ और प्लस में ऊर्जा निर्मुक्त हो जाएगी, ठीक है। अब ये इसको संतुलित करोगे तो यहाँ पे छः, यहाँ पे छः और यहाँ पे भी छः, तो ये संतुलित हो गई। तो इस प्रकार से आपको लिखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो अभी, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके सामने, पाँच नंबर क्वेश्चन है, एथेनॉल के एथेनॉल के एथेनोइक अम्ल में परिवर्तन को उपचयन अभिक्रिया क्यों माना जाता है? एथेनॉल के एथेनोइक अम्ल में परिवर्तन को उपचयन अभिक्रिया यानी ऑक्सीकरण अभिक्रिया क्यों मानते हैं, और इस अभिक्रिया में उपयोग होने वाले ऑक्सीकारक का नाम आपको लिखना है। तो यहाँ पे आपको लिखना है भी एथेनॉल के एथेनोइक अम्ल में परिवर्तन को उपचय उपचयन यानी हम बोल सकते हैं भी ऑक्सीकरण अभिक्रिया माना जाता है, क्योंकि इस अभिक्रिया में क्या है, एथेनॉल के जो अणु है, एथेनॉल के अणु में एक ऑक्सीजन के परमाणु का संयोग होता है और ये क्या है, दो हाइड्रोजन के परमाणु की हानि होती है। यानी कहने का मतलब है भी इसमें क्या है, ऑक्सीजन का ऑक्सीजन एक ऑक्सीजन परमाणु का तो योग होता है भी, आपको पता है भी उपचयन अभिक्रिया है या फिर ऑक्सीकरण अभिक्रिया है। इसे कहते क्यों है, क्योंकि इस उपचयन अभिक्रिया में ऑक्सीजन का तो संयोग होता है, यानी ऑक्सीजन तो जुड़ती है इसमें, और उपचयन अभिक्रिया में हाइड्रोजन का ह्रास होता है, यानी हाइड्रोजन की कमी आती है। हाइड्रोजन की कमी आए और ऑक्सीजन जुड़े, उस अभिक्रिया को ऑक्सीकरण अभिक्रिया या फिर उपचयन अभिक्रिया कहते हैं। तो इसमें जब हम अभिक्रिया करवाते हैं एथेनॉल और एथेनोइक अम्ल की, एथेनॉल के एथेनोइक अम्ल में परिवर्तन होता है, तो इसमें जो एक तो ऑक्सीजन, एक अणु ऑक्सीजन का, एक अणु ऑक्सीजन का तो जुड़ता है और हाइड्रोजन के दो अणु हैं वो क्या है, कम हो जाते हैं, दो अणुओं की कमी होती है या फिर हानि होती है, तो इसीलिए इसको क्या है, ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहते हैं। अब इसमें पूछा है भी अभिकारक अभिक्रिया में उपयोग होने वाले ऑक्सीकारक का नाम लिखना आपको, तो ऑक्सीकारक हो जाएगा K M N O four, K M N O four, ये हो जाएगा के एम एन ओ फोर है, ये इसका एक ऑक्सीकरण का एग्जाम्पल हो गया अभी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो अभी नेक्स्ट है, किसी ऐसे संतृप्त यौगिक का नाम बताओ, उसकी संरचना दीजिए जिसमें कार्बन परमाणु वलय के रूप में व्यवस्थित होते हैं और इस यौगिक में उपस्थित एकल आबंधों की संख्या लिखनी है आपको। तो ऐसा हो जाएगा साइक्लोहेक्सेन हो जाएगा एक प्रकार से। साइक्लोहेक्सेन क्या होता है, सी सिक्स एच ट्वेल्व होता है, सी सिक्स एच ट्वेल्व है वो साइक्लोहेक्सेन होता है। यानी वह श्रृंखला, वह श्रृंखला जिसमें कार्बन कार्बन के मध्य एकल बंध उपस्थित हो उसे ही हम क्या बोलते हैं, संतृप्त यौगिक कहते हैं, संतृप्त यौगिक कहते हैं। संतृप्त यौगिक में क्या होता है, एकल बॉन्ड पाया जाता है कार्बन कार्बन के बीच में, और जो असंतृप्त यौगिक होते हैं उसके बीच में द्वि या फिर त्रिबंध पाए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे संतृप्त यौगिक का पूछा है, तो संतृप्त यौगिक में एकल बंध हो जाएगा कार्बन कार्बन के बीच में, और जो सी सिक्स है इसमें क्या है, कार्बन तो छह है और हाइड्रोजन बारह जोड़ने हैं आपको, तो इस प्रकार से आप जोड़ सकते हैं, इसमें कार्बन छह जोड़ने हैं आपको, ठीक है। जैसा कि कार्बन की संख्या छः होनी चाहिए और ये कार्बन छः हो गए शायद, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। अब इसमें आपको हाइड्रोजन जोड़ने हैं, हाइड्रोजन जोड़ने हैं तो चलो हाइड्रोजन जोड़ देते हैं। अब हाइड्रोजन कितने जोड़ने हैं, बारह जोड़ने हैं अभी, ठीक है, क्योंकि ये क्या है, साइक्लोहेक्सेन है, साइक्लोहेक्सेन है तो यहाँ पे, ठीक है, कार्बन के हाथ है वो कंप्लीट होने चाहिए भी, और सभी के बीच में एकल बंद होना चाहिए, क्योंकि संतृप्त जो कार संतृप्त यौगिक होते हैं उसके बीच में क्या होता है, एकल बंद होता है, और असंतृप्त के बीच में क्या होता है, द्वि या फिर त्रिबंध पाया जाता है। सभी के बीच में एकल एकल बंद होना चाहिए। तो इस प्रकार से ये क्या बन जाएगा आपका, साइक्लोहेक्सेन का बंध बन जाएगा, श्रृंखला बन जाएगी एक प्रकार से, ठीक है। आगे देखो अभी पौधों में श्वसन क्रिया किस प्रकार होती है, पौधों में श्वसन क्रिया है वो किस प्रकार से होती है, तो इसमें आपको लिखना है भी पौधों में ऑक्सी और अनॉक्सी दोनों प्रकार का श्वसन पाया जाता है। एक तो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में होता है यानी ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है, और एक ऑक्सीजन की एब्सेंट में यानी अनुपस्थिति में होता है। तो जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है उसे तो हम ऑक्सी श्वसन बोलते हैं, और जो अनुपस्थिति में होता है उसे हम अनॉक्सी श्वसन बोलते हैं। तो पौधों में ऑक्सी और अनॉक्सी दोनों प्रकार का श्वसन पाया जाता है। ऑक्सी श्वसन पौधों की उपस्थिति, वायु की उपस्थिति में होता है, और इसमें क्या है, रंध्रों द्वारा ऑक्सीजन वायु के द्वारा ग्रहण कर ली, रंध्रों के द्वारा ऑक्सीजन है वो ग्रहण कर ली जाती है और कार्बन डाइऑक्साइड है वो बाहर निकाल दी जाती है, रंध्रों के द्वारा होता है। और यह प्रक्रिया पौधों में लगातार होती रहती है, जिससे गैसीय विनिमय दो चरणों में होता है। एक तो श्वसनी कोशिकाओं तथा अंतःकोशिकाओं वायु के बीच गैसों का विनिमय होता है, और एक होता है वातावरणीय वायु तथा अंतःकोशिकीय वायु में विनिमय होता है, ठीक है। आगे देखो भी नेक्स्ट आपके पास में नौ नंबर क्वेश्चन आ जाता है, जीव में विभिन्न स्पीसीज के लिए तो लाभदायक है। जीवों में विभिन्नता, सॉरी, जीवों में विभिन्नता स्पीसीज के लिए तो लाभदायक है, परंतु व्यष्टि के लिए आवश्यक नहीं है। क्यों भाई, इसका कारण बताओ। तो विभिन्नता प्रजाति के लिए लाभदायक होती है, विभिन्नताएं हैं वो प्रजाति के लिए तो लाभदायक होती है, क्योंकि उसके कारण प्रजाति में कुछ ऐसे सदस्य उत्पन्न हो जाते हैं जो अनेक प्रतिकूल परिस्थितियों के लिए स्वयं को अनुकूलित कर लेते हैं, या फिर इनके प्रतिरोधी, इनके प्रतिरोधी होते हैं।
प्राकृतिक चयन के फलस्वरूप योगात्मक जीव जीवित रहते हैं। व्यक्तिगत सदस्य में उत्पन्न विभिन्नताएं पर्यावरण के अनुकूल न रहने के कारण सदस्य जीवित नहीं रह पाते। अतः विभिन्नताएं प्रजाति के लिए तो लाभदायक होती है, लेकिन व्यष्टि के लिए क्या है, हानिकारक होती है। विभिन्नताएं प्रजाति की उत्तरजीविता बनाए रखने के लिए उपयोगी होती है भी, ठीक है। आगे देखो भी दस नंबर क्वेश्चन है आपके सामने, हाइड्रा में मुकुलन को चित्र द्वारा आपको समझाना है। हाइड्रा में जो मुकुलन के द्वारा जो जनन होता है वो आपको चित्र के द्वारा समझाना है। तो इसमें लिखना क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ भी। जो हाइड्रा में कायिक प्रजनन मुकुलन द्वारा होता है, अगर आपसे पूछ ले भी एक नंबर का क्वेश्चन भी, हाइड्रा में कायिक प्रजनन है वो किसके द्वारा होता है, तो वो मुकुलन के द्वारा होता है, ठीक है। और हाइड्रा में आधार से सब आधार से कुछ ऊपर की कुछ कोशिकाएं विभाजित होकर एक बटन जैसी संरचना बनाती है और इस संरचना को कलिका कहते हैं। और यह कलिका वृद्धि करती है और इससे अग्र भाग पर छोटे छोटे स्पर्शक बन जाते हैं और अब यह क्या है, एक शिशु हाइड्रा का रूप ले लेती है और मात्र जीव से अलग होकर क्या है, अपना स्वतंत्र जीवन यापन करती है। और आपको जो डायग्राम बनाना है वो इस प्रकार से बनाना है भी हाइड्रा का, ठीक है। इस प्रकार से आपको डायग्राम बनाना है। ये होते हैं स्पर्शक और ये होता है मुकुलन के द्वारा इसका जनन होता है। आगे देखो भी नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने ग्यारह नंबर क्वेश्चन, किसी चालन के सिरों का विभवांतर, कोई भी चालन है उसके सिरों का विभवांतर किन बातों पर निर्भर करता है और आवश्यक सूत्र देखकर आपको स्पष्ट करना है। तो यहाँ पे ओम का नियम तो आपको पता ही है, V बराबर क्या होता है, V बराबर I R होता है, V बराबर क्या होता है, I R होता है। ये ओम के नियम के द्वारा, जहां पे I क्या है, जहां पे I क्या है तो चालक में प्रवाहित धारा को शो करती है, I है वो धारा को शो करती है, चालक में कितनी धारा प्रवाहित हो रही है। R है वो क्या है, प्रतिरोध है, चालक का प्रतिरोध, ये क्या है, प्रतिरोध हो जाएगा। और V है वो क्या है, V है वो यहाँ पे विभवांतर हो जाएगा भी, ठीक है, V क्या है, विभवांतर हो जाएगा। तो यहाँ पे अतः चालक के सिरों का विभवांतर V चालक में प्रवाहित धारा I और प्रतिरोध R दोनों पर निर्भर करता है और यह दोनों के क्या है, अनुक्रमानुपाती बोल दो या फिर समानुपाती होता है। तो V बराबर क्या होता है, I R होता है। It's okay, इतना ही लिखना आपको। अगला क्वेश्चन देखो अभी, अवतल दर्पण के मुख्य फोकस की परिभाषा आपको लिखनी है। मुख्य फोकस की परिभाषा लिखिए। तो मुख्य फोकस पर स्थित ऐसा बिंदु, मुख्य अक्ष, अवतल दर्पण के मुख्य फोकस का बताना है। तो जो अवतल दर्पण है, जैसे कि मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ, इसमें डायग्राम बनाया हुआ है, ये रहा।
मुख्य अक्ष किसे कहते हैं? ये जो सेंटर लाइन है, ये जो सेंटर लाइन है जो ध्रुव P से जाती है उसे हम क्या बोलते हैं? मुख्य अक्ष बोलते हैं। तो मुख्य अक्ष पर स्थित ऐसा बिंदु, मुख्य अक्ष पर स्थित ऐसा बिंदु जहां पर दर्पण के मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली प्रकाश किरणें परावर्तन के पश्चात मिलती है। ये जो परावर्त समांतर जो किरणें आती है, ये समांतर किरणें आ रही है मुख्य अक्ष के, और जहां पर परावर्तन होने के बाद में जिस बिंदु पर मिलती है उस बिंदु को क्या बोलते हैं अपन? मुख्य फोकस बोलते हैं। अवतल दर्पण का मुख्य फोकस कहलाता है और इसे हम क्या है, कैपिटल एफ से डिनोट करते हैं। It's okay, चीजें समझ में आई, कोई दिक्कत नहीं है। आगे चलो, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके सामने, धातु के दो धातु के दो प्रतिरोधों के समांतर और श्रेणीक्रम संयोजन में वी आई ग्राफ चित्रित वी आई ग्राफ चित्र में प्रदर्शित है। कौन सा ग्राफ समांतर संयोजन को प्रकट करता है? कारण सहित आपको समझाना है, कारण भी बताना है। जैसा कि आपको पता है, यहां पे हमने पढ़ा था पीछे V बराबर क्या होता है, I R होता है। तो R बराबर क्या हो जाएगा अभी? R बराबर हो जाएगा V अपॉन में I। R बराबर क्या होगा, V अपॉन में I हो जाएगा। तो यहां पे एक तो ये है, ये है V और ये क्या है, I है, ठीक है। अब ये है Q और ये है P। अब इसमें क्या है, श्रेणी समांतर व श्रेणी क्रम में संयोजन ग्राफ है और इसमें आपको बताना है कौन सा ग्राफ समांतर संयोजन को प्रकट करता है, कौन सा ग्राफ है वो समांतर संयोजन को प्रकट करता है। तो यहाँ पे जो Q का जो ढाल है ना, ये Q का जो ढाल है वो क्या है, P से अधिक है, P से अधिक है, ठीक है। भी आप देख सकते हैं Q का जो ढाल है, Q रेखा का जो ढाल है वो P से क्या है, अधिक है। तो P का जो Q आ, Q का जो ढाल है वो P से अधिक है, तो Q का प्रतिरोध है वो P से क्या होगा, अधिक होगा। भी ढाल अधिक है तो प्रतिरोध भी क्या होगा, अधिक होगा। तो यहाँ पे श्रेणी संयोजन में श्रेणी संयोजन से तुल्य प्रतिरोध है वो समांतर संयोजन की अपेक्षा अधिक होता है। जब श्रेणी क्रम में कोई तुल्य प्रतिरोध है वो समांतर क्रम में, समांतर क्रम में यानी श्रेणी संयोजन से तुल्य प्रतिरोध समांतर संयोजन की अपेक्षा अधिक होता है, समांतर संयोजन से क्या है, अधिक होता है। तो अतः Q श्रेणी संयोजन तथा P समांतर संयोजन को प्रदर्शित करता है। P है ये तो क्या है, समांतर को, समांतर को, और ये क्या है, श्रेणी को, क्योंकि श्रेणी संयोजन में जो प्रतिरोध होता है वो अधिक होता है और समांतर संयोजन में प्रतिरोध है वो कम होता है। तो जो ढाल अधिक है तो प्रतिरोध भी अधिक होगा। तो यहाँ पे P का ढाल है वो कम है तो प्रतिरोध कम है, तो प्रतिरोध समांतर में कम होता है और श्रेणी में प्रतिरोध क्या होता है, ज्यादा होता है। तो यहाँ पे Q है वो श्रेणी क्रम को डिनोट कर रहा है और P है वो समांतर क्रम को डिनोट कर रहा है।
आगे देखो भी नेक्स्ट आपके सामने है, दो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद क्यों नहीं करती? तो दो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं वो कभी भी एक दूसरे को काटती नहीं है, प्रतिच्छेद नहीं करती है, क्योंकि यदि दो बल रेखाएं एक दूसरे को काटेगी तो कटान बिंदु पर क्या है, दो स्पर्श रेखाएं, कटान बिंदु पर दो स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है और जो क्या है उस बिंदु का चुंबकीय क्षेत्र दो दिशाओं में प्रदर्शित करेगी, जो कि पॉसिबल नहीं है, क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र की चुंबकीय क्षेत्र की जो रेखा होती है, दिशा होती है, वो एक ही होती है। तो जब वो काट देगी तो वहां पे दो अपन स्पर्श रेखाएं खींच सकते हैं और वो क्या है, दो रेखाएं दो दिशा डिनोट करेगी, जो कि चुंबकीय क्षेत्र की दिशा दो नहीं होती, एक ही होती है। तो इसीलिए चुंबकीय क्षेत्र की जो रेखाएं हैं वो क्या है, एक दूसरे को काटती नहीं है। अगला क्वेश्चन देखो भी नेक्स्ट है, पर्यावरण प्रदूषण क्या है? पर्यावरण प्रदूषण क्या है? तीन अजैव निम्नीकरणीय प्रदूषकों के नाम लिखिए जो मानव के लिए हानिकारक है। तो पर्यावरण प्रदूषण कहते किसे हैं अभी ये तो सभी को पता है। जल, वायु और मृदा के भौतिक, रासायनिक और जैविक गुणों में अवांछनीय परिवर्तन जिनके कारण ये प्रयोग हेतु नहीं रह जाते, इन परिवर्तनों को वातावरणीय प्रदूषण कहते हैं। जैसे डीडीटी, सीसा है, प्लास्टिक है, अजैव निम्नीकरणीय प्रदूषक है जो मानव को अधिक नुकसान पहुंचाते हैं भी, ठीक है। प्लास्टिक है, ये प्लास्टिक है वो बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है, सीसा है, डीडीटी है, ये सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं भी। तो आज हमने पंद्रह क्वेश्चन तक कंप्लीट किया है। I hope आपको प्रत्येक क्वेश्चन समझ में आया होगा। और फिर भी कोई भी क्वेश्चंस में आपको डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं भी, आपकी डाउट को क्लियर किया जाएगा। क्लास पसंद आई है तो दिल से लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना अपने सभी दोस्तों के साथ में, ताकि सभी दोस्तों को क्लास का लाभ मिले। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, पास में लगे बेल आइकन को जरूर दबा लेना, ताकि जैसे ही अपन नेक्स्ट वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप तुरंत उसका लाभ उठा सको। तो आज की क्लास में इतना ही, मिलेंगे अपन नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।